Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number seven. Find the greatest number of four digits which is a perfect square. तो हमें वो बड़ा से बड़ा नंबर बताना है, ठीक है, वो बड़ी से बड़ी नंबर बताइए फोर digits का जो एक perfect square है। तो क्या करेंगे, फोर digits का सबसे जो greatest number होता है वो होता है nine thousand nine hundred ninety nine। तो पहले वो लिख लेंगे और देखेंगे कि nine thousand nine hundred ninety nine perfect square है कि नहीं। यदि वो perfect square होगा तो वही वो नंबर हो जाएगी, लेकिन यदि वो perfect square नहीं होगा तो कुछ और करना पड़ेगा उसमें। चलिए पहले लिखते हैं, we know that we know that the greatest number of greatest number of four digits four digits is nine thousand nine hundred ninety nine। ठीक है, यही वो नंबर है जो greatest number है फोर digits का। अब हमें करना क्या है कि हमें perfect square बताना है ना, तो ये फोर डिजिट का greatest number तो है लेकिन ये perfect square नहीं है। तो क्या करना पड़ेगा, इसको हमें perfect square बनाना पड़ेगा। तो दो तरीके हैं बनाने के लिए perfect square, या तो इसमें कुछ ऐड कर सकते हैं या कुछ इसमें से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो इसमें ऐड करके तो नहीं बना सकते, क्यों? क्योंकि ऐड करने पे क्या होगा, ये फाइव डिजिट का नंबर बन जाएगा और फाइव डिजिट का नंबर हमें निकालना नहीं है, हमें निकालना है फोर डिजिट का। तो इसमें से कुछ, इसमें कुछ ऐड नहीं करेंगे, बल्कि हम इसमें क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे वो निकालने के लिए हमें Long division method से हमें चेक करना पड़ेगा कि रिमाइंडर क्या आ रहा है। जो भी रिमाइंडर आएगा वो इसमें से माइनस करना पड़ेगा। चलिए यहाँ पे सॉल्व करते हैं। Nine thousand nine hundred ninety nine, यहाँ पर हम पेयर बना लेंगे, तो एक पेयर यहाँ बना, यहाँ बना, तो पहले जाएगा ये एट से, एट सॉरी नाइन से जाएगा, नाइन से जाएगा यहाँ पर, प्लस नाइन, नाइन नाइन जा एट्टी वन, कितना हो जाएगा ये एट हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पे हो जाएगा वन एटीन, और ये नाइन्टी नाइन उतार लेंगे। अब यहाँ पे ऐड करेंगे तो मिलेगा एटीन। अब यहाँ पर कितनी बार ले जाएंगे, तो एटीन के टेबल पढ़िए और देखिए कि वन एटी नाइन कितनी बार में आता है। अच्छा, नाइन टाइम्स चला जा रहा है, चेक करते हैं कि नाइन टाइम्स में चला जाएगा कि नहीं जा पाएगा। तो नाइन नाइन जा एटी वन का one, eight carry over, nine eight जा seventy two, seventy two and eight, eighty, zero, eight carry over, nine one जा नाइन एंड एट, सेवनटीन, बिल्कुल चला जा रहा है। तो यहाँ से क्या रिमाइंडर बचा, नाइन में से वन जाएगा, क्या बनेगा, और एट बचेगा, नाइन में से वन आएगा एट होगा और यहाँ पे नाइन ही बचेगा और यहाँ पर एट में से सेवन जाएगा वन वन नाइन्टी एट। तो वन नाइन्टी एट जो है क्या हो गया, रिमाइंडर बच गया। तो ये जो रिमाइंडर आया है, ये रिमाइंडर यदि जीरो जीरो आता तो हम कह देते कि nine thousand nine hundred ninety nine क्या है, एक perfect square है। लेकिन ये perfect square नहीं है क्योंकि रिमाइंडर बच रहा है। तो ये रिमाइंडर नहीं बचे उसके लिए क्या करना होगा, इस नंबर में से इसको माइनस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर 198 जो है माइनस करना पड़ेगा इस नंबर में से, तभी ये perfect square बन सकता है। तो क्लियरली लिख सकते हैं यहाँ पर, clearly we must subtract 198 from 9999 to make it a perfect square, to make it a perfect square. तो क्या करना होगा, तो यहाँ से इक्वल टू मिल जाएगा हमें 9999 माइनस 198। तो क्या मिलेगा, 9 में से 8 जाएगा 1, फिर इस 9 में से 9 जाएगा 0, एंड, uh, और 9 में से 1 जाएगा 8, और यहाँ पे 9 हो गया, मीन्स 9801। तो ये जो नंबर मिला है this is the least, sorry greatest number of 4 digits which is a perfect square. तो लिख सकते हैं कि hence 9801 is the greatest number of 4 digits, number of 4 digits which is a perfect square, which is a perfect square. Okay, तो this is your answer. Hope कि आपको समझ में आ गया होगा कैसे हुआ ये। तो यदि अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, तो शेयर करिएगा और कमेंट कर देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा मेरे लिए। Thank you so much for watching, bye.